नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं MASTER Video OFFICIAL. आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। अभी ssccgl का Exam हो रहा था, करीब पंद्रह दिन चला, यानी नौ से लेके छब्बीस तारीख तक Exam चला। तो अब इसमें कितना लोग अटेंडेंस बनाए, यानी पार्टिसिपेट कितने कैंडिडेट ने किया, वो यहाँ पे डाटा निकल के आया है। डाटा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसलिए मैं सोचा साझा करूँ, क्योंकि railway का भी अगर आप देखें तो कई सारे rti का रिप्लाई आ रहे हैं, यानी आपको पता चल रहा है कितने लोगों ने फॉर्म भरा हुआ है। तो कुछ लोग काफ़ी डर जा रहे हैं, पूरा अलग-अलग सीन हो रहा है। तो पूरा बात करेंगे इसी पे, पर उससे पहले बता दें, आप किसी भी Exam की तैयारी कर रहे हैं उसमें आपको टेक्स्ट बुक का प्रैक्टिस सेट हेल्प करेगा। अब इसमें DIWALI सेल चल रहा है, जिसके अंतर्गत जो ईयरली पास प्रो है, जिसका प्राइस सात सौ के आसपास हुआ करता था, वो अभी तीन सौ पंचानवे रुपया में मिल जाएगा अगर आप mvo कोड यूज़ करते हैं तो। इसमें सोलह लाख से अधिक बच्चे इनरोल हैं, तो आपको रियल कंपटीशन ही पता चल पाएगा। और साथ ही लैंग्वेज का भी इशू नहीं है, दस से अधिक लैंग्वेज में है। और आप किसी भी Exam की तैयारी कर रहे हैं, railway, banking, SSC, state PCS, किसी का भी, सबका प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कोड यूज़ करना है mvo, जो भी मैक्सिमम Discount है वो मिल जाएगा, जरूर विजिट कीजिएगा। अब अगर आप ये आप डाटा देखो तो पहले एक चीज़ देखिए कि कैंडिडेट बढ़ ही रहा है, मतलब कंपटीशन आपका बढ़ना ही है। दो हज़ार बाईस में सोलह लाख बच्चे Exam दिए हुए थे, ये सोलह लाख है, जबकि इस बार वैकेंसी था, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं, दस हज़ार के आसपास ही वैकेंसी था दो हज़ार बाईस में। दो हज़ार तेईस में मेरा भी टाइपिंग के टाइपिंग नहीं, कंप्यूटर के चलते नहीं हुआ था, स्कोर अच्छा खासा आया हुआ था, तीन सौ पाँच आई थिंक आया था स्कोर, लेकिन कंप्यूटर में नहीं आया था तो नहीं हुआ था। उनचालीस हज़ार के आसपास सीट था, बढ़िया सीट था, लेकिन बारह दशमलव तीन छः लाख लोग उसमें थे। अब यहाँ पे अगर आप देखें जो इस बार का वैकेंसी है दो हज़ार चौबीस का, तो इसमें वैकेंसी है सत्रह हज़ार सात सौ सत्ताईस वैकेंसी है टोटल, इसी के आसपास है, थोड़ा अधिक कम हो सकता है। टोटल फॉर्म लोग अप्लाई किए हैं छत्तीस लाख तिहत्तर हज़ार, समझ रहे, सैंतीस लाख समझ लीजिए। लेकिन Exam में जो अपियर्ड हुए हैं ना वो अठारह दशमलव एक तीन लाख है, यानी फिफ्टी परसेंट, पचास परसेंट लोग अपियर हुए हैं। हाँ, railway में इतना कम लोग अपियर नहीं होते, इससे अधिक होते हैं, पर जो आप फॉर्म भरने का डाटा देखते हो उसका कभी भी सिक्सटी परसेंट से अधिक लोग तो Exam में अपियर नहीं होते हैं। आप देखोगे अगर एन टी पी सी दो हज़ार जो उन्नीस वाला हुआ था उसमें भी देखोगे तो छप्पन परसेंट, सत्तावन परसेंट इतने ही लोग Exam दे पाते हैं, क्योंकि फॉर्म सब भर देता है। जैसे अभी, अ, सी जी एल का या अभी बी पी एस सी का ही है, हम लोग ही भरे हुए हैं, पर Exam देने नहीं जाएँगे। तो बहुत ऐसा Exam होता है जिसमें अब देखो तैयारी नहीं है या फिर जो भी रीज़न हो Exam देने नहीं जाता है। तो यहाँ तो सीट आपका ये दिक्कत, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, जो अपियर हुए कम हुए। लेकिन अगर आप इस डाटा को देखो टोटल वैकेंसी वाले को, तो वैकेंसी आपका डिक्रीज़ हो रहा है, लेकिन फॉर्म भरने वाले कैंडिडेट जो है ना वो बढ़ रहे हैं। अगर इस डाटा को आप इससे भी तुलना करो कि दो हज़ार तेईस में बारह लाख बच्चे फॉर्म भरे थे, उससे अधिक इस बार Exam देने जा रहा है, तो मैं ये कह रहा हूँ कि फॉर्म जितने लोग भर रहे हैं उसको देख के बहुत अधिक घबराना नहीं है, लेकिन अगर आप ये अस्वस्थ हो जा रहे हो कि वैकेंसी अधिक, हालांकि वैकेंसी तो कम ही है, पर आबादी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, बेरोज़गारी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, प्राइवेट सेक्टर में काफ़ी अधिक मतलब जो समस्या है वो है, तो सब लोग चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब में आना। तो इसीलिए पूरा होशो हवास में railway का जो भी आया है उसको अच्छे से कीजिए। हम भी rti लगाए हैं सभी जोन का, लगभग किसी किसी जोन का आया है पर नहीं आया है पूरा अच्छे तरीके से, तो हम साझा करेंगे कि इस जोन से कितना लोग फॉर्म भरे हैं, लेकिन उसको देख के घबराइएगा नहीं, क्योंकि आप देख रहे हो ना 50% लोग यहाँ पे Exam दे रहे हैं। तो हाँ, ये भी होता है कि जो लोग Exam दे रहे हैं जिनका तैयारी होगा वो ज़रूर देंगे, वो कभी छोड़ेंगे ही नहीं, तो जो भी है पढ़ने वाले ही देते हैं, तो इसीलिए डरना भी नहीं है और अच्छे से Exam का तैयारी करना है। तो इस वीडियो में इतना ही, कुछ खास जानकारी चाहिए होगा कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।